हेलो दोस्तों, मैं वत्सल आज आपको सिखाने जा रहा हूँ कि mobile se कंप्यूटर में डेटा ट्रांसफ़र kaise करते हैं। तो पहली जो हमारी रिक्वायरमेंट है वो है एक डेटा केबल की। तो ये एक डेटा केबल है। तो अगर आपके पास एक स्पेयर डेटा केबल है तो वेल एंड गुड है। अगर आपके पास स्पेयर डेटा केबल नहीं है तो जो केबल आप mobile को चार्ज करने के लिए यूज़ करते हैं वो आप इस केस में यूज़ कर सकते हैं, वो भी डेटा केबल है। तो आपको करना ये है कि आपको यूएसबी केबल के एक एंड को, यानी कि इस छोटे वाले एंड को mobile के चार्जिंग पोर्ट में इंसर्ट करना है और दूसरे वाले एंड को, यानी कि यूएसबी एंड को आपको कंप्यूटर के यूएसबी पोर्ट में इंसर्ट करना है। कंप्यूटर का यूएसबी पोर्ट जो है वो सीपीयू के फ्रंट साइड पे भी होता है और बैक साइड पे भी होता है। मैं अभी आपको दिखाता हूँ। तो ये कंप्यूटर का बैक साइड है और ये चार यूएसबी पोर्ट हैं। इसमें से आप किसी भी यूएसबी पोर्ट में उस यूएसबी केबल को इंसर्ट कर सकते हैं। तो एक एंड इसमें जाएगा यूएसबी पोर्ट में और दूसरा एंड जो है वो हमारे mobile के चार्जिंग पोर्ट में जाएगा, इस वाले पोर्ट में। इसके बाद आपको क्या करना है कि आपको अपने mobile पे जाना है। तो अब मैं अपने mobile फ़ोन पे हूँ। तो करना यह है कि आपको ऊपर से स्लाइड करना है और इस ऑप्शन पे क्लिक करना है, यूएसबी चार्जिंग दिस डिवाइस। अब आपके पास तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, तो आपको ये दूसरे वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है, ट्रांसफ़र फाइल्स। इस पे क्लिक करने के बाद अब हमें अपने कंप्यूटर पे जाना है। तो ये विंडो खुल जाएगी, इसको पहले क्लोज कर देना है और my computer में जाना है फिर। तो ये रहा हमारा mobile फ़ोन Redmi 4। तो आपका जो भी mobile फ़ोन है वो यहाँ पे दिखना शुरू हो जाएगा। आपको क्या करना है, उस पर डबल क्लिक करना है और फिर आपको ये शो करेगा आपके फ़ोन की इंटरनल स्टोरेज। इसको ओपन करना है और जैसे कि आप देख रहे हैं ये आपको आपके फ़ोन के जितने भी फोल्डर हैं वो सारे शो कर रहा है यहाँ पे। तो अगर आपको व्हाट्सएप की इमेजेस को एक्सेस करना है तो आपको व्हाट्सएप खोलना है, फिर मीडिया में जाना है, फिर डबल क्लिक करके इस व्हाट्सएप इमेजेस फोल्डर में जाना है और यहाँ पे आप इमेजेस को एक्सेस कर सकते हैं, अपनी व्हाट्सएप की इमेजेस को। अगर आपको अपने फ़ोन की गैलरी की फ़ोटोज़ या वीडियोज़ को एक्सेस करना है तो वो एक अलग जगह पे होती हैं, तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आपको क्या करना है, बैक जाना है। तो ये फोल्डर है वो DCIM, इसमें आपकी जो कैमरा से ली गई फ़ोटोज़ हैं और वीडियोज़ हैं वो स्टोर होती हैं। तो इसको हम ओपन कर लेते हैं।
तो आप देख सकते हैं कैमरा फोल्डर। तो कैमरा से जो भी आपने फ़ोटोज़ या वीडियोज़ ली हैं वो इसमें स्टोर होंगी। अब फ़ाइल या डेटा को कैसे ट्रांसफ़र करते हैं हम ये सीखते हैं। तो ये सारी हमारी इमेजेस और वीडियोस हैं। तो सपोज़ अगर आपको इस इमेज को अपने कंप्यूटर में ट्रांसफ़र करना है तो क्या करना है, इसको सेलेक्ट कर लेना है, राइट क्लिक करना है और कॉपी ऑप्शन पे क्लिक करना है और अपने डेस्कटॉप पे आके राइट क्लिक करना है और जस्ट पेस्ट ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो ये हमारी फ़ोटो यहाँ पे कंप्यूटर में ट्रांसफ़र हो गई है। ऐसे ही अगर आपको अपने कंप्यूटर से अपने मोबाइल में डेटा को शिफ्ट करना है, जैसे कि मान लो इस इमेज को आप शिफ्ट करना चाहते हैं, तो सेम प्रोसीजर है, राइट क्लिक करना है, कॉपी ऑप्शन पे क्लिक करना है और फिर इस फोल्डर में आके राइट क्लिक करना है और फिर पेस्ट ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो ये फाइल ऑलरेडी थी मेरे मोबाइल फ़ोन में, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ कॉपी एंड रिप्लेस। इसी तरह अगर आपको कोई और फाइल ट्रांसफ़र करनी है, जैसे कि कोई नोटपैड फाइल है या पीडीएफ फाइल है, वो भी आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो जैसे ये नोटपैड फाइल है, इसको भी आप राइट क्लिक करके कॉपी करना है बस, और अपने कैमरा वाले फोल्डर में या फिर किसी और फोल्डर में आपको डालनी है, जैसे मान लो आपको डाउनलोड फोल्डर में डालनी है, तो आप यहाँ पे आके राइट क्लिक करके पेस्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने mobile से कंप्यूटर में डेटा को या फाइल को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.